बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to my channel. नाज़रीन, आज मैं आपके साथ चार ऐसे ज़बरदस्त टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जो डेली लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाले हैं। इन टिप्स से आपकी बहुत सी प्रॉब्लम्स सॉल्व होने वाली हैं और इन टिप्स से आपके बहुत से पैसे भी ज़ाया होने से बच जाएंगे। इन टिप्स से आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक लाजमी देखें और इन टिप्स से फ़ायदा उठाएं। आपने अक्सर देखा होगा कि इस तरह की साबुनदानी तो अमूमन हम सब के घर में मौजूद होती है और जब हम साबुन से हैंड वॉश करके साबुन को साबुनदानी में रखते हैं तो साबुन फिसल कर नीचे गिर जाता है। अगर बच्चों से गिर जाए तो वो साबुन को उठाकर भी साबुनदानी में नहीं रखते। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जो आपकी साबुनदानी से साबुन को गायब नहीं करेगी। तो इसके लिए हम लेंगे एक स्पंज जिससे हम बर्तनों को साफ करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम स्पंज के साथ क्या करने वाले हैं, तो आपने स्पंज को कुछ भी नहीं करना। इस स्पंज को आपने साबुनदानी में रखना है, फिर इस स्पंज के ऊपर साबुन को रखना है। इस तरह से ना तो आपका साबुन ज़ाया होगा और ना ही फिसलेगा। अब आप साबुन को जैसे मर्जी रखें, ये बिल्कुल भी फिसल कर नीचे नहीं गिरेगा। आप ये भी सोच रहे होंगे कि साबुन गीला तो नहीं रहेगा, तो ऐसी बात नहीं है, ये बिल्कुल भी गीला नहीं होगा। बस जब स्पंज गंदा हो जाए तो जो साबुन इस पर लगा होगा उसी से स्पंज को धो कर रखें, आपका स्पंज बिल्कुल साफ रहेगा। मैं आपको लाजमी रेकमेंड करूंगी कि आप लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
ऐसी टिप आपको पहले किसी ने भी नहीं बताई होगी। मैंने अक्सर देखा है कि डाइनिंग टेबल पर लोग टिश्यू पेपर को ऐसे ही प्लेट में रख देते हैं। जब हम इनको उठाते हैं तो एक टिश्यू पेपर हाथ में नहीं आता, बल्कि दो तीन टिश्यू पेपर लाजमी हाथ में आ जाते हैं। अगर आप एक टिश्यू पेपर उठाएंगे तो एक ही टिश्यू पेपर हाथ में आएगा। तो इसके लिए हम एक बड़ी प्लेट में लेंगे टिश्यू पेपर और फिर हम लेंगे एक ग्लास। ग्लास को आपने इस तरीके से टिश्यू पेपर पर रखना है और फिर हल्का सा दबाकर इसको घुमाना है जब तक कि इनके एक एक पार्ट्स अलग-अलग ना हो जाएं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि टिश्यू पेपर के पार्ट्स अलग होना शुरू हो गए हैं। इसी तरह से हम इसे और घुमाएंगे। अगर हम वैसे ही टिश्यू पेपर को प्लेट में रख दें तो इससे हमारे टिश्यू पेपर बहुत ज्यादा जाया हो जाते हैं। एक टिश्यू पेपर के बदले हम तीन तीन टिश्यू पेपर्स को उठा लेते हैं। इस तरीके से आपके टिश्यू पेपर बिल्कुल भी जाया नहीं होंगे। तो ये देखिए हमारे सारे टिश्यू पेपर अलग-अलग हो गए हैं और ये देखने में भी बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, जैसे कोई फ्लावर हो। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
नाजरीन, ये टिप मेरी बहुत ही यूज़फुल है। आपने अक्सर देखा होगा जब हम सब्ज़ धनिया घर में लाते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन ही निकालता है, मतलब ये कि बहुत जल्द ख़राब हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं निकालता। सब्ज़ धनिया तो हम तकरीबन सभी सब्जियों में पसंद करते हैं, लेकिन ज़्यादा जल्दी ख़राब होने की सूरत में हम इसे बहुत कम स्टोर करते हैं। आज मैं आपको ऐसी ज़बरदस्त टिप बताऊंगी जिससे आपका सब्ज़ धनिया एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगा और आप इसे बगैर किसी टेंशन के स्टोर कर सकेंगे। तो इसके लिए हम लेंगे टिश्यू पेपर। अगर आपके घर में टिश्यू पेपर नहीं है तो आप अखबार या फिर ब्राउन पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इस टिश्यू पेपर में धनिया को रख कर कवर करेंगे। आपने सिर्फ इसकी जड़ वाले पार्ट को कवर करना है टिश्यू पेपर के साथ, ताकि इसके अंदर हवा ना जाए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने सब्ज़ धनिया को अच्छी तरह से कवर कर दिया है। अब हम इसको एक साइड पर कर देंगे। फिर हम लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे हाफ ग्लास पानी। पानी आपने ठंडा लेना है। अब हम इस पानी में डालेंगे टू टेबल स्पून वाइट विनेगर। इसको हम सिरका भी कहते हैं और ये ज़्यादातर हम चाइनीज़ खानों में इस्तेमाल करते हैं। अब हम इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर इसको स्प्रे वाली बोतल में डालेंगे। सिरका आपके धनिया को जरासीमों से महफूज रखेगा और आपने पानी में डालकर ही इसको इस्तेमाल करना है, अकेला सिरका आपने इस्तेमाल नहीं करना। ये देखिए, हमने पानी को स्प्रे वाली बोतल में डाल दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है। आपने इस स्प्रे को हल्का हल्का सा पत्तों पर करना है और फिर आपने टिश्यू पेपर वाली जगह पर भी स्प्रे करना है और स्प्रे भी आपने बहुत ज़्यादा नहीं करना। टिश्यू पेपर पर स्प्रे करने से टिश्यू पेपर गीला रहेगा और आपके धनिया को ख़राब नहीं होने देगा। फिर हम लेंगे कांच का ग्लास, उसमें फिर हम टिश्यू पेपर वाले पार्ट को रखेंगे और फिर आप इसको जहाँ पर मर्जी रखें, आपका धनिया एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगा। बस धूप में आपने धनिया को नहीं रखना, इससे आपका धनिया ख़राब हो जाएगा। तो ये देखें, ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है, जैसे कोई डेकोरेशन पीस हो। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाज़रीन, ये टिप मेरी बहुत ही यूज़फुल है। इस टिप को बनाने के लिए हमने लिया है मैदा। अगर आपके घर में मैदा नहीं है तो आप आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कोशिश करें कि मैदा ही यूज़ करें। इस मैदा को हम एक बाउल में डालेंगे और मैदा हमें चाहिए थ्री टेबलस्पून। और फिर हम इसमें डालेंगे baking soda two tablespoon. Baking soda को हम ज़्यादातर खानों में इस्तेमाल करते हैं और ये आपको किसी भी जनरल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे सिरप। ये सिरप एक्सपायर है, एक्सपायर्ड सिरप को हम बास्केट में फेंक देते हैं, लेकिन आप इस सिरप का इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी हम इस मैदे वाली बाउल में डालेंगे। सिरप आपने ज़्यादा नहीं डालना, बस इतना डालना है कि इसका सख्त सा आटा गूंद जाए। और जब आपने हाथों के साथ आटा गूंदना है तो आपने ग्लव्स का इस्तेमाल लाजमी करना है। तो ये देखिए, मैंने भी ग्लव्स पहने हैं। अब हम इस आटे को गूंदेंगे। ये ऐसी ज़बरदस्त टिप है जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। इससे आपकी बहुत सी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली हैं। आप लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखिएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने आटे को गूंद लिया है। अब हम इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बनाएंगे और मैं आपको साथ साथ ये भी बताती हूँ कि आपने इन गोलियों का इस्तेमाल कैसे करना है। आपने देखा ही होगा कि Kitchen में कॉकरोच और चूहे बहुत ज़्यादा तंग करते हैं, हमारा Kitchen में जाना मुहाल कर देते हैं। आपने इन गोलियों को हर उस जगह पर रखना है जहां पर आपको चूहे और कॉकरोच नजर आते हों। इन गोलियों को आप अपने कैबिनेट्स, ड्राज और हर उस जगह पर रखें जहां पर आपको कॉकरोच नजर आते हैं। इन गोलियों को खाते ही वो मर जाएंगे और आपको इनसे निजात मिल जाएगी। अगर आपको चूहों की बिल नजर आए तो उसके पास भी इन गोलियों को रखें, चूहे इनको खाकर मर जाएंगे। बस आपने इन गोलियों को सिर्फ एक हफ्ते के लिए इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपके घर से चूहे और कॉकरोच ऐसे गायब होंगे जैसे कभी ना देखे हों। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
हमारी रोजाना नई नई वीडियोस देखने के लिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट्स करके लाजमी पूछें, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगी। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज।